आज से करीब सात साल पहले एक युवती घर से निकलती है, एक सपना लेकर के कि मुझे एक्टिंग करनी है, मॉडलिंग करनी है। और जब वो घर से निकलती है तो उसके पीछे उसके परिवार को यह कहा जाता है कि आपकी लड़की तो भाग गई है, उसने किसी और के साथ शादी कर ली होगी, वो ये कर रही है, वो वो कर रही है। लेकिन आज उस युवती ने वो कर दिखाया है जिसके बाद हर कोई उसकी प्रशंसा कर रहे हैं, उसकी तारीफ कर रहे हैं। बाड़मेर जिले के छोटे से कस्बे गुड़ामालानी से निकलकर मुंबई तक का सफर तय कर सात साल तक कड़ी मेहनत और संघर्ष करके आज सोहनी कुमारी फिल्म निर्माता बन गई। सोहनी कुमारी ने एक्टिंग और मॉडलिंग की दुनिया में अपना खूब नाम कमाया और हाल ही में एक मूवी बनाई है फिल्म निर्माता सोहनी कुमारी ने, आखिर पलायन कब तक नाम की एक बेहद ही उम्दा और वास्तविक घटनाओं पर मूवी बनाई है। मैं चाहूंगा विशेषकर राजस्थान के लोग सोहनी कुमारी को सपोर्ट करें। 2 फरवरी को उनकी फिल्म आखिर पलायन कब तक का ट्रेलर रिलीज होगा और 16 फरवरी को उनकी मूवी रिलीज हो जाएगी। राजस्थान के सभी सिनेमाघरों में उनकी मूवी आप लोगों को देखने को मिलेगी। बहुत ही सेंसिटिव मुद्दा है वास्तविक घटनाओं पर, और उस मूवी में बॉलीवुड के साथ साथ टीवी जगत की कई बड़ी हस्तियां काम करती हुई आपको एक्टिंग करती हुई नजर आएगी। सोहनी कुमारी ने वाकई में वो कर दिखाया है, अपने परिवार सहित बाड़मेर और राजस्थान का नाम इस तरीके से रोशन किया है कि एक छोटे से गांव से निकल करके मुंबई में बॉलीवुड की दुनिया में आज वो फिल्म निर्माता बन गई हैं, जिसके बाद हर कोई आज उसकी भूरी भूरी प्रशंसा करते हुए नजर आ रहे हैं कि सोहनी कुमारी ने वाकई में जो परिवार के लोग चाहते थे, जो उसका सपना था, वो पूरा कर दिया है। हालांकि सोहनी कुमारी इससे पहले एक्टिंग, मॉडलिंग कई शो में वो काम कर चुकी हैं, अपना व्यापार भी किया और आज बाड़मेर या यूं कहें कि पश्चिमी राजस्थान की पहली बेटी जो फिल्म निर्माता बनी है और खुद की फिल्म आखिर पलायन कब तक बनाई है और जो 16 फरवरी को रिलीज होगी। मैं जितने भी हमारे दर्शक हैं उनसे कहना चाहूँगा कि आप लोग सोहनी कुमारी का सपोर्ट करें, इस मूवी को देखें, उसके बाद अपनी प्रतिक्रिया भी दें, क्योंकि हम सब आज उनका सपोर्ट करेंगे तब वो अपना नाम रोशन करेगी। उनका नाम रोशन होगा तो हमारा होगा, हमारे बाड़मेर का होगा, हमारे राजस्थान का होगा। मैं इस वीडियो के माध्यम से सोहनी कुमारी और उनकी पूरी टीम को बधाई और धन्यवाद देना चाहूँगा।